आज हम लोग Profit and Loss का पाँचवा क्लास करेंगे। और जैसे कि आप लोग को पता है कि हम लोग हर एक क्लास में एक नया टाइप की क्वेश्चन को सीखते हैं, तो आप लोगों ने अगर पहले वाले क्लास नहीं किए तो पहले उसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो स्वागत है आप का success class 22 में। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आपके सामने आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है, एक कुर्सी के विक्रय मूल्य पर 10% और 14% की छूट देने पर सत्ताईस रुपये का अंतर आता है, कुर्सी का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको निकालना है कुर्सी का मूल्य, यानी आपको निकालना है कुर्सी का क्रय मूल्य, जिसे हम लोग कहते हैं कॉस्ट प्राइस, ठीक है। तो जब भी दोस्तों आपके सामने इस टाइप के क्वेश्चन दिखे और आपको निकालना है कुर्सी का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, तो इसे निकालने के लिए दोस्तों आप लोग को यहाँ पर क्या करना है इसे समझिए। आपको पता है कि कुर्सी का जो विक्रय मूल्य है उसमें दोस्तों दो तरह का छूट है, ठीक है। एक बार दस परसेंट और एक बार है चौदह परसेंट, तो दो तरह का छूट है और इस दोनों छूट के बीच आपको अंतर पता है कितना का है, सत्ताईस रुपया का है, ठीक है। यह जो कुर्सी के विक्रय मूल्य पर छूट है दस परसेंट और चौदह परसेंट, इस दोनों छूट के बीच आपको अंतर पता है कितना का है, सत्ताईस रुपया का है, ठीक है। तो इसी के सहायता से दोस्तों आपका क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको पता है दस परसेंट का छूट, ठीक है। तो कोई भी चीज़ क्या होता है हंड्रेड परसेंट होता है, उसमें दोस्तों दस परसेंट का छूट है तो वह कितना का होगा, नब्बे का होगा, ठीक है। आपको पता है दस परसेंट का छूट यानी वह कितना का है, नब्बे परसेंट का है, ठीक है। पुनः कह रहा है चौदह परसेंट का छूट, तो जब भी दोस्तों छूट की बात होती है तो हम लोग क्या करते हैं, अंतर करते हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट में से उसे माइनस करते हैं। यहाँ पर है चौदह परसेंट का छूट, तो आप कह सकते हैं कितना का होगा, छियासी परसेंट का होगा। यह जो दोनों छूट है इस दोनों का आपको निकालना है अंतर, तो नब्बे और छियासी में कितना का अंतर, चार परसेंट का अंतर है। यह दोस्तों आपका अंतर आ गया कितना का, चार परसेंट का, और आपको अंतर कितना का पता है, सत्ताईस का। तो आप कह सकते हैं चार परसेंट का मान कितना होगा, सत्ताईस होगा, ठीक है। जब भी दोस्तों आपके सामने इस टाइप का क्वेश्चन दिखे आपको इसी तरह से अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं दोनों का अंतर है चार परसेंट और आपको अंतर पता है कितना का, सत्ताईस रुपया का। तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं हंड्रेड परसेंट का मान। तो यहाँ से आपका आ जाएगा सत्ताईस, अब बटा में कर देना है चार, आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए एक सौ से, ये आपको हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ। तो यहाँ पर आपका संख्या बचा सत्ताईस, अब मल्टीप्लाई कर देना है पच्चीस। यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई कैसे करना है, पहले पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई कीजिए, कितना होगा, छः सौ पच्चीस होगा। पुनः दोस्तों बचा आपका टू, क्योंकि पच्चीस दो सत्ताईस तो बचा टू, पच्चीस को टू से कीजिएगा तो कितना होगा, पचास होगा, उधर छः सौ पच्चीस आपका हो जाएगा छः सौ पचहत्तर। आप कह सकते हो उस वस्तु का जो क्रय मूल्य है यानी कीमत है वह कितना है, छः सौ पचहत्तर है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका सी सी हो जाएगा छः सौ पचहत्तर। तो जब भी दोस्तों आपके सामने इस टाइप का क्वेश्चन दिखे आपको इसी तरह से बनाना होता है, ठीक है। तो इसे दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने दूसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा अठारह परसेंट हानि और सत्रह परसेंट लाभ के बीच का अंतर तिरसठ रुपया है, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
तो यहाँ पर दोस्तों आपको निकालना है वस्तु का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, जिसे हम लोग कहते हैं सीपी, ठीक है। और आपको पता है कि वस्तु को अठारह परसेंट हानि और सत्रह परसेंट लाभ के बीच का जो अंतर है वह कितना का है, तिरसठ रुपया का है, ठीक है। मतलब कि एक बार जब अठारह परसेंट की हानि होता है और एक बार जब सत्रह परसेंट की लाभ होता है तो उसमें दोस्तों कितना का अंतर आता है, तिरसठ रुपया का अंतर आता है, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं कि जब भी लाभ होता है तो हंड्रेड परसेंट में क्या करते हैं, वह मान को प्लस करते हैं, और जब हानि होता है तो माइनस करते हैं। तो यहाँ पर आपको पता है अठारह परसेंट की हानि, तो हंड्रेड में से आपका अठारह माइनस हो जाएगा तो आपको हो जाएगा बेरासी। पुनः सत्रह परसेंट का लाभ तो आपको हो जाएगा एक सौ सत्रह। इस दोनों के बीच का आपको निकालना अंतर, दोनों के बीच का अंतर आ जाएगा आपको पैंतीस परसेंट। और यहाँ पर आपको अंतर पता है कितना, तिरसठ का। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं पैंतीस का मान हो जाएगा तिरसठ। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी सी पी। तो यहाँ से आपका आ जाएगा तिरसठ बट्टा में हो जाएगा पैंतीस, मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से। तो यहाँ से आपका हो जाएगा पाँच सत्तर पैंतीस, या आपको हो जाएगा नौ सत्तर तिरसठ। पुनः दोस्तों पाँच से आपको हो जाएगा बीस पंच सौ यानी बीस, बीस को नौ से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको हो जाएगा नौ दो अठारह यानी एक सौ अस्सी। तो आप कह सकते हैं वस्तु का क्रय मूल्य कितना एक सौ अस्सी है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका बी सी हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो इस टाइप को दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने तीसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन का यदि एक वस्तु को तेरह परसेंट हानि और चौदह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो दोनों के मूल्यों के बीच अंतर एक सौ बासठ रुपया प्राप्त होता है। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको निकालना है वस्तु का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, जिसे हम लोग कहते हैं सीपी, ठीक है। और आपको पता है कि वस्तु को तेरह परसेंट हानि और चौदह परसेंट लाभ के बीच का जो अंतर है वह कितना का आता है, एक सौ बासठ रुपया का आता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं एक बार क्या है हानि है और एक बार क्या है लाभ है। तो जब दोस्तों हानि होता है तो माइनस करते हैं हंड्रेड परसेंट में से, और जब लाभ होता है तो प्लस करते हैं। तेरह परसेंट की हानि यानी आप कह सकते हैं सतासी परसेंट, ठीक है। चौदह परसेंट का लाभ यानी एक सौ चौदह परसेंट, ठीक है। इस दोनों के बीच का निकालना अंतर, तो आपको हो जाएगा तेरह दूना छब्बीस, एक सत्ताईस, यानी अंतर कह सकते हैं सत्ताईस परसेंट। और आपको अंतर कितना पता है एक सौ बासठ, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं सत्ताईस परसेंट का मान कितना होगा, एक सौ बासठ होगा। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। तो यहाँ से आपका हो जाएगा एक सौ बासठ बटा में कर देना है सत्ताईस और मल्टीप्लाई कर देना है एक सौ से। यहाँ से आपका आ जाएगा नौ तिया सत्ताईस यानी तीन। पुनः दोस्तों यहाँ से आपका आ जाएगा नौ कौन आइए यानी नौ सात सोलह यानी सात पर टू आपका हो जाएगा बहत्तर। पुनः नौ से लगाइएगा तो आपका हो जाएगा नौ अट्ठे बहत्तर यानी अठारह। तीन से काटेगा तो आपको हो जाएगा छः तरीके अठारह यानी छः। तो संख्या बचा आपका छः, मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड तो आपका हो जाएगा छः सौ। आप कह सकते हैं वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, छः सौ रुपया है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका सी सी हो जाएगा छः सौ। तो इसे दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने चौथा क्वेश्चन है। क्वेश्चन का एक मोबाइल जब छः परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो छः परसेंट हानि पर बेचने की तुलना में आठ सौ सत्तर रुपया अधिक मिलते हैं। मोबाइल फ़ोन का क्रय मूल्य क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको निकालना है मोबाइल फ़ोन का क्रय मूल्य यानी सी पी, ठीक है। और आपको पता है कि मोबाइल फ़ोन को जब छः परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो छः परसेंट हानि पर बेचने की तुलना में आठ सौ सत्तर रुपया अधिक मिलता है, यानी दोनों के बीच का आपको अंतर पता है कितना का, आठ सौ सत्तर का है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं छः परसेंट का लाभ है तो आपका हो जाएगा एक सौ छः।
पुनः करा छः परसेंट का हानि तो आपको हो जाएगा चौरानवे परसेंट। आपको निकालना है दोनों के बीच का अंतर, तो यहाँ पर तो अंतर हो जाएगा बारह परसेंट। और आपको पता है बारह परसेंट का मान कितना है, मतलब दोनों के बीच का अंतर कितना आठ सौ सत्तर है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं बारह परसेंट का मान कितना होगा, आठ सौ सत्तर होगा। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। यहाँ से आपका हो जाएगा आठ सौ सत्तर बट्टा में हो जाएगा बारह, मल्टीप्लाई कर देना है सौ से। यहाँ से आपको हो जाएगा चार तिया बारह, या आपको हो जाएगा उनतीस तिया सतासी यानी दो सौ नब्बे। पुनः चार से कटेगा तो आपको हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ, तो संख्या बचा आपका दो सौ नब्बे, मल्टीप्लाई हो जाएगा पच्चीस। तो यहाँ पर आपको इसे मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो पहले पच्चीस को पच्चीस से कीजिएगा तो छः सौ पच्चीस, यानी पच्चीस चार उनतीस तो बचा चार, तो पच्चीस को चार से कीजिएगा तो एक सौ, उधर छः सौ पच्चीस, यानी आपका हो जाएगा सात सौ पच्चीस, एक जीरो बैठा देना है तो आपका हो जाएगा बहत्तर सौ पचास। तो ऑप्शन नंबर आपका डी से हो जाएगा बहत्तर सौ पचास। आप कह सकते हैं मोबाइल फ़ोन का कीमत कितना है, बहत्तर सौ पचास है, ठीक है। तो इसे दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने पांचवा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा एक तेरह परसेंट हानि और पंद्रह परसेंट लाभ के बीच का अंतर तिरसठ रुपया था, प्रश्न में वस्तु का लागत मूल्य डैश रुपया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पता है एक बार हानि कितना का है, तेरह परसेंट का है, और एक बार लाभ पता है पंद्रह परसेंट का है, मतलब इस दोनों के बीच का जो अंतर है वह कितना का है, तिरसठ रुपया का है। आपको निकालना है वस्तु का लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं तेरह परसेंट का हानि तो आपका हो जाएगा सतासी परसेंट, पुनः कह रहा है पंद्रह परसेंट का लाभ तो आपका हो जाएगा एक सौ पंद्रह परसेंट। अब दोस्तों आपको निकालना है दोनों के बीच का अंतर, तो आपको हो जाएगा तेरह दूना छब्बीस दो अट्ठाईस, यानी दोनों के बीच का अंतर हो जाएगा अट्ठाईस परसेंट का, और आपको अंतर कितना पता है तिरसठ। यहाँ पर दोस्तों अट्ठाईस परसेंट का मान हो जाएगा तिरसठ। आपको निकालना है क्रय मूल्य यानी हंड्रेड परसेंट का मान, तो आपको हो जाएगा तिरसठ बटा में अट्ठाईस, मल्टीप्लाई कर देना एक सौ से। तो यहाँ से आपका जाएगा सात चौके अट्ठाईस, या आपको हो जाएगा नौ सत्तर तिरसठ यानी नौ, पुनः चार से कटेगा तो आपको हो जाएगा पच्चीस चौके एक सौ यानी पच्चीस। तो यहाँ से आपका संख्या बचा नौ, मल्टीप्लाई कर देना है पच्चीस, ये आपका पच्चीस नंबर हो जाएगा दो सौ पच्चीस, यानी आप कह सकते हैं वस्तु का जो क्रय मूल्य है वह कितना है, दो सौ पच्चीस है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका ए से हो जाएगा दो सौ पच्चीस। तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने छठा क्वेश्चन है। क्वेश्चन का है एक थोक विक्रेता जल शोधक चालीस परसेंट की हानि पर बेचता है, यदि विक्रय मूल्य में एक सौ पच्चीस रुपये की वृद्धि कर दी जाए तो थोक विक्रेता को दस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है। जल शोधक का क्रय मूल्य क्या था? तो यहाँ पर आपको निकालना है जल शोधक का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, जिसे हम लोग कहते हैं सीपी। और आपको पता है कि जल शोधक को चालीस परसेंट की हानि और दस परसेंट के लाभ पर बेचने पर कितना का अंतर आता है, एक सौ पच्चीस रुपये का अंतर आता है, ठीक है। यानी चालीस परसेंट हानि और दस परसेंट लाभ का जो अंतर है वह कितना का, एक सौ पच्चीस का है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं चालीस परसेंट का हानि तो आपका हो जाएगा साठ परसेंट, पुनः करें दस परसेंट का लाभ तो आपका हो जाएगा एक सौ दस परसेंट। आपको निकाल लेना है दोनों के बीच का अंतर, तो आपका आ जाएगा पचास परसेंट, ठीक है। दोनों के बीच का अंतर है पचास परसेंट का, और आपको अंतर पता है कितना, एक सौ पच्चीस, यानी पचास परसेंट का मान आपका हो जाएगा एक सौ पच्चीस। तो यहाँ से आप कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट का मान यानी सी पी कितना होगा, ये आपका हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटा में कर देना है पचास, और मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड से, ठीक है। ये आपको हो जाएगा पचास दूना सौ यानी टू, ये आपको हो जाएगा एक सौ पच्चीस मल्टीप्लाई टू यानी दो सौ पचास।
यानी आप कह सकते हैं वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, दो सौ पचास है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका ए हो जाएगा दो सौ पचास। तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने सातवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन कराया जब बल्लू जूते के विक्रय मूल्य में कमी करके तीन सौ साठ रुपये से तीन सौ पैंतालीस रुपये कर देता है तो इसे चार परसेंट ज़्यादा हानि होती है, जूते का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक जूते का विक्रय मूल्य पता है कि उस जूते का जो विक्रय मूल्य है जब उसे तीन सौ साठ से तीन सौ पैंतालीस कर देता है तो कितना का हानि होता है, चार परसेंट का हानि होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं अंतर आपको पता है चार परसेंट और आपको यहाँ पर अंतर निकाल लेना है कितना का होगा, तीन सौ साठ और तीन सौ पैंतालीस में कितना का अंतर है, पंद्रह का अंतर है, ठीक है। आपको निकालना है जूते का क्रय मूल्य यानी हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। तो यहाँ से आपका आ जाएगा पंद्रह बट्टा चार और मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से, ये आपका हो जाएगा पच्चीस चौकी एक सौ यानी पच्चीस। तो पच्चीस को पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो पच्चीस को पहले दस से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको हो जाएगा दो सौ पचास, पुनः दोस्तों पच्चीस को कीजिए पाँच से तो आपका हो जाएगा एक सौ पच्चीस, यानी दो सौ पचास एक सौ पच्चीस तो आपको हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर। यानी आप कह सकते हैं जूते का जो क्रय मूल्य है वह कितना होगा, तीन सौ पचहत्तर रुपया होगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका बीस हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। तो इसे भी दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने आठवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें एक वस्तु को बीस परसेंट की हानि पर पंद्रह हज़ार रुपये में बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको निकालना है वस्तु का क्रय मूल्य यानी सीपी, और आपको पता है कि वस्तु को कितना की हानि पर बेचा जाता है, बीस परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, यानी पंद्रह हज़ार में बेचा जाता है, ठीक है। तो बीस परसेंट की हानि है दोस्तों, तो कोई भी चीज़ क्या होता है हंड्रेड परसेंट होता है, और बीस परसेंट का हानि है तो वह क्या होगा, माइनस हो जाएगा। तो आप कह सकते हैं अस्सी परसेंट का मान आपको पता है कितना है, पंद्रह हज़ार है, ठीक है। आपको निकाल लेना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी सी पी, तो आपको हो जाएगा पंद्रह हज़ार बटा में कर देना है अस्सी, और मल्टीप्लाई कर देना है सौ से, ये आपका जीरो से जीरो खत्म, आपको हो जाएगा पाँच दूना दस, ये आपको हो जाएगा चार दूना आठ, चार से काटेगा तो आपको हो जाएगा चार तिया बारह यानी तीन, तो बारह तीन पंद्रह यानी तीस, तीस को पुनः चार से काटेगा तो आपको हो जाएगा सात चौके अट्ठाईस यानी सेवन, अट्ठाईस दो तीस यानी आपको हो जाएगा बीस, चार से काटेगा तो आपको हो जाएगा चार पाँच बीस यानी पाँच, एक जीरो बैठा देना है, यानी चार से आपका पंद्रह हज़ार सैंतीस सौ पचास होने कैंसिल हो जाएगा, पाँच से मल्टीप्लाई कीजिएगा आपका हो जाएगा जीरो, या आपको हो जाएगा पच्चीस, पैंतीस दो सैंतीस यानी सेवन, या आपको हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह तीन अठारह, यानी आप कह सकते हैं वस्तु का क्रय मूल्य कितना अठारह हज़ार सात सौ पचास है। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका सी सी हो जाएगा अठारह हज़ार सात सौ पचास। तो इसे दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने नौवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें सपूर्ति ने सत्रह परसेंट के लाभ पर जूते के जोड़े को बाईस सत्ताईस रुपया में बेचा था, जूते के जोड़े का क्रय मूल्य कितना है। यहाँ पर दोस्तों आपको पता है कि सपूर्ति ने कितना लाभ पर बेचा है, सत्रह परसेंट के लाभ पर बेचा है जूते के जोड़े को, कितना में, बाईस सत्ताईस में। तो आपको बताना है जूते के जोड़े का क्रय मूल्य यानी सीपी।
यहाँ पर आप कह सकते हैं सत्रह परसेंट का लाभ है, यानी इसमें क्या करना है, प्लस करना है। ये आपका हो जाएगा एक सौ सत्रह परसेंट, यानी आप कह सकते हैं एक सौ सत्रह परसेंट का मान कितना है, बाईस सत्ताईस है, ठीक है। आपको निकालना है जूते का क्रय मूल्य यानी हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। ये आपका हो जाएगा बाईस सत्ताईस बट्टा में हो जाएगा एक सौ सत्रह, मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से। यहाँ से आपका एक सौ सत्रह से बाईस सत्ताईस जो है ना उन्नीस बार में कैंसिल हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ, ठीक है। आप कह सकते हैं जूते के जोड़े का क्रय मूल्य कितना है, उन्नीस सौ है, तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका इसी हो जाएगा उन्नीस सौ। तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपके सामने आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन करें, साहिल ने बीस परसेंट की हानि पर किसी वस्तु को दो सौ अस्सी में बेचा, वस्तु का क्रय मूल्य क्या था? तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको निकालना है वस्तु का क्रय मूल्य, ठीक है। और आपको पता है कि साहिल ने किसी वस्तु को कितना में बेचा है, बीस परसेंट की हानि पर बेचा है, कितना में, दो सौ अस्सी रुपया में। तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, हानि है तो क्या करेंगे, माइनस करेंगे, यानी आप कह सकते हैं अस्सी परसेंट का जो मान है वह कितना है, दो सौ अस्सी है, ठीक है। यहाँ पर आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का मान यानी क्रय मूल्य, तो आपका हो जाएगा दो सौ अस्सी बटा में कर देना अस्सी या मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड, या आपका जीरो से जीरो खत्म, या आपका हो जाएगा पाँच दूना दस, या आपका हो जाएगा चार दूना आठ, चार से काटेगा तो आपको हो जाएगा सात चौके अट्ठाईस यानी सत्तर, सत्तर मल्टीप्लाई पाँच तो आपको हो जाएगा सात पंचे पैंतीस यानी तीन सौ पचास। आप कह सकते हैं वस्तु का मूल्य कितना है, तीन सौ पचास है, तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका सी से हो जाएगा तीन सौ पचास। तो यह दोस्तों आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन था, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने टोटल पाँच क्लास किए हैं Profit and Loss का। आपको दोस्तों बारीकी से हर एक क्लास को समझना होगा, क्योंकि हर एक क्लास में हम लोग एक नया टाइप के क्वेश्चन को सीखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने टोटल पाँच क्लास किए हैं, आप लोग हर एक क्लास को देखिएगा। आप लोग पहले यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए, फिर अगले क्लास में इससे आगे देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों आप लोग इस क्लास को समझे हैं और आपको लगता है कि हम लोग इस क्लास से सीख सकते हैं, तब दोस्तों आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए, इससे आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, एक भी क्लास मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।